हाई एवरिवान जैमा वैशनो आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी एक्जाम मॉर्निंग टु नाइट रूटीन साथ ही कुछ ऐसी एक्जाम ट्रिक्स जो इस एक्जाम टाइम पर आप लोगों की बहुत ही जादा हेल्प करने वाली है तो बिना किसी देरी के शुरू करत रेस्ट मिलना इंपॉर्टेंट है जब मेरे एक्जाम हुआ करते थे ना तो मैं तो अपनी स्कूल टाइमिंग से एक या देर घंटा पहले उठ जाया करती थी ताकि अच्छे से मैं सुबह स्लेबस भी रिवाइस कर लू और अपने सुबह के सारे काम भी कंप्लीट कर लू इसलिए जितना हो सके बाहर की फ्रेश एयर लीजिए सनलाइट लीजिए ताकि आपका मून हमेशा हैपी हैपी रहे इसके बाद में सुबह थंडी थंडी हवा लेते हुए अपनी पानी की बॉटल भी खतम कर देती हूँ मैं राद तो ही अपनी इस कॉपर की बॉटल में प जैसे कि अभी आप लोगों के एक्जाम चल रहे हैं तो आप भर भर कर ड्राइफ रूट्स और नट्स खाईए यह आपकी मेमरी के लिए बहुत ही ज़ाद अच्छे हैं अब हम 5-10 मिनट अपना मेडिटेशन सेशन करेंगे ताकि हमने जो भी चीज़े पड़ी है वो अच्छे से हमें मेमोराइज रहे और हम अच्छे से अपना पेपर तर सके ज़ादा एक्सराइज करने का तो हमारे पास समय है नहीं क्योंकि अभी हमें अपने एक्जाम का भी बैठे ना तो अपने पास एक गिलास पानी खोल कर रख दीजे और इसके बाद ओम नाम का उच्छारन करिए आपकी कंसंक्रेशन पावर तो बढ़ती है है साथ ही ना आपके आसपास एक पॉजिटिव वाइब्रेशन क्रियेट हो जाती है और वो सारी वाइब्रेशन फिर आपके पानी के गिलास में चली जाती है इसके बाद आप उस पानी को पी लीजिए इससे वो सारी वाइब्रेशन वापस से आपके अंदर चली जाएगे और आप पूरे टाइम पॉजिटिव रहेंगे अब इसके बाद फ्रेशन अप हो कर ब्रश बगेरा करके हम आज की ए रिविजन करेंगे लेकिन रिविजन करने से पहले हम बनाएंगे अपनी टू-डू लिस्ट जिसमें हम वो सारे काम लिखेंगे जो हमें एक्जाम कंप्लीट होने के बाद करने हैं चाहे वो अपना सब्जेक्ट के लेसंस कंप्लीट करने हो या कोई और काम करना हो अब आप को लगता है कि टू-डू लिस्ट बनाना कितने जादा मुश्किल और फैंसी काम है तो यह बहुत ही जादा इजी है आप कोई भी एक शीट या डायरी ले लिजिए उसमें सबसे उपर लिखे टू-डू लिस्ट और आज की डेट डालिए और वन बाई वह सारे काम लिख प्लस सेंपल पिपर सॉल्ट करना है तो इस तरीके साब अपने सब्जेक को केटिग्राइज कर सकते हैं और टाइम पर अपने टास्ट कम्क्रीट भी अर सकते हैं रिविजन करने के बाद हम शावल लेंगे और रेडी होएंगे अपने एक्जाम के लिए सबसे पहले स्कूल इसके बाद फॉलो करेंगे अपना सिंपल सर स्किन केर जिसमें टोन और मॉस्टराइजर और संस्क्रीन इंक्ल्यूड रहेगा इसके साथ ही आपको अच्छे से अपनी नेक को और बॉडी को भी मॉस्टराइज करना है उसे बिल्कुल भी नहीं भूलना है मेरे स्कूल होते ही उठकर घर आजाओ इसलिए इस समय का हम तो बड़ा भर्पूर फायदा उठाया करते थे बड़िया बड़िया हेर स्टाइल और पॉनी टेल बना कर जाया करते थे अब लास्ट में मैं हलका सा टिंट लगा लोंगे और इसी तरीके से में अपने स्कूल के लिए रेडी हो जाया करती थी अब मैं करूंगी अपना बैक पैक जिसमें सबसे पहले में वाटर बोटल डालूंगी क्योंकि पानी पीना बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है लेकि एकजाम के टाइम पर जाधा पानी भी नहीं पीना क्योंकि पिर आपको बार बार वाज्ण जाना पढ़ेगा और आपका ZAMA का टाइम कम होता रहेगा और साथ में आप थोड़ा से अपना टिफिन में स्नैक घरगर भी ले जाईए ताकि अगर आपको बीच में भूख लगे तो आप खा सके क्योंकि अगर भूख लगती है तो फिर सर में दर्द होता है जिस वज़ा से हम अच्छे से अपना एक्जाम कंप्लीट नहीं कर पाते हैं और एक और सिजोशन में आपको देना चाहूंगी कि एक्जाम जाने से पहले अच्छे से भगवान का और अपने ममी पापा का आशिरवाद ले कर जाईए देखना आपका एक्जाम कितना अच्छे से होएगा और ना यहाँ पर मैं अपने काना जी को नहला रही हूँ आप में से ही किसी ने मुझे पूछा था कि लड़ू कोपाल की सेवा आप कैसे करते हैं वैसे तो मुझे जादा कुछ आता नहीं है थोड़ा बहुत ही आता है वही मैं आप लोगो को बता देती हूँ सबसे पहले मैं अपने काना जी को ठाती हूँ और उनके लिए गरम पानी करती हूँ क्योंकि आजकल सर्दिया है नहलाने के बाद मैं उनको सर्दियों के कपड़े पहनागर बठा देती हूँ मैं जो जो खाना खाती हूँ मैं उन्हें पहले भोग लगाती हूँ हमारे घर में प्याज लस्तन नहीं बनता है इसलिए हम सब के लिए जो बनाते हैं वही उनको भोग लगाते हैं और साथ में भोग लगाने के साथ साथ उसमें तुलसी जी रखती हूँ इतना ही कुछ मेरे स्कूल बैंग में हुआ करता था और एक और चीज जो आपको में बताना चाहूंगी कि एक्जाम से एक या डेड़ घंटे पहले न आप चॉकलेट खा लीजे इससे आपकी कंसेंट्रेशन पावर इंक्रीज होएगी मेरा तो ये यूज करा हुआ है जो एक तो पहले आपको अपको अपनी स्कूल उनिफॉर्म चेंज करनी है उसके बाद ही खाना के लिए बैठना है आज ममी ने दिन में सिंपल सा ही खाना बनाया है चावल है और अलु मतर की सबजी है साथ में मूली का सलाध है तो आप लोगों को अपनी डाइट कर द्यान रखना अब हम करेंगे थोड़ी देर अच्छे से रेस्ट रेस्ट देंगे अच्छे से हम अपनी बॉड़ी को भी और अपने माइन को भी इस बीच अगर आपको फोन चलाना है बाहर खेलने जाना है दोस्तों से बात करनी है टीवी देखनी है तो वह आप कर सकते हैं लेकिन थोड जब आप एक या दो घंटे की नीन लेकर उठते है ना तो ये इतनी powerful nap होती है कि आपके अंदर एक अलगी refreshment आ जाती है हाँ थोड़ी देर के लिए आलस आता है लेकिन वो थोड़ी देर के लिए ही होता है अच्छे से आपकी body और mind को relax मिल जाता है और आप अपनी आगी की चीज़ को करने के लिए ready हो जाती है और मैं अपने आपको थोड़ा से active करने के लिए फिर घर का काम कर लेती हूँ थोड़ी देर ताकि मेरे body अच्छे से खुल जाए तो आप भी अगर आपको कोई भी घर का काम दिख रहा है तो वो कर सकते हैं अब इसके बाद मैं बनाऊंगे अपने लिए कॉफी क्योंकि सोकर उठने के बाद मुझे बहुत जोरदार भूग लगती है और कॉफी और नमकीन सच्छा स्नैक क्या ही हो सकता है अगर आप चाई पीते हैं तो आप चाई भी ले सकते हैं अब इसको खाएंगे और इसके बाद हम अपने नेक्स एक्जाम की तयारी करेंगे अब हम एक से तेड़ घंटा लगातार पढ़ेंगे और अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगे कुछ एक्जाम ट्रिक जो इस एक्जाम शायद आप लोगों की थोड़ी सी हैल्प कर दें तो स्कार्ट करते हैं तो स्कार्ट करते हैं तिप नम्मोर वन से आपको लगातार पढ़ने के बीच-बीच में छोटे-छोटे ब्रेक लेने चाहिए ताकि आपके दिमाग को अच्छे से रेस्ट मिन सकें इस ब्रेक में आप थोड़ी देर वॉकिंग कर सकते हैं म्यूजिक सुन सकते हैं डांस कर सकते हैं या एक्सरसाइज कर सकते हैं पू इसी के साथ आपको ये भी समझना पढ़ेगा कि हर सब्जेक्ट एक्वर टाइम डिजर्व नहीं करता है कुछ सब्जेक्ट ज्यादा मुश्किल होते हैं तो उन्हें ज्यादा टाइम देना इंपॉर्टेंट है तो ये आपको ही डिसाइड करना पढ़ेगा कि आप किस तर को टाइम पर कंप्लीट भी कर पाएंगे और बहुत इंपॉर्टेंटली की स्ट्रेस प्री रहिए हम क्या करते हैं एक्जाम टाइम पर घर पर ही बैठे रहते हैं दिन पर पढ़ते रहते हैं बहार खेलना खूदना बिलकुल बंद कर देते हैं जिस वज़े से स्ट्रेस औ आपका सिलेबस कंप्लीट करना थोड़ी देर दीदी के साथ बाहर मटर गस्ती करने के बाद मैं अंदर आकर मुहाद दोकर अपनी मातरानी के पास चली जाती हूँ ये मेरा ही एक और तरीका है अपने दिमाग को रिलाक्स करने का और आज ही ना हमारे जानते का कोई वैश्णो देवी गया हुआ था तो हमारे लिए प्रशाद लेकर आया था तो यहां पर वही मैं मातरानी और सारे भगवान जी को दे रही हूँ और इसके बाद हम भी उसको खा देंगे इसके बाद नीचे आते ही मैं अपना कमफर्टेबल सा पजामा और सॉक्स पहल लेती हूँ क्योंकि रात के टाइम पर ठन थोड़ी सी बढ़ जाती है और एक्जाम के टाइम पर अपना बचाव करना बहुत ही जादा जरूरी है क्योंकि अगर आप एक्जाम के टाइम पर पिमार पढ़ गये तो आपकी सारी महनत पर पानी फिर जाता है और ये दुख दुगना हो जाता है जिसन रिजल्ट आता है क्योंकि आपके आज पास के सब के एक्जाम में नंबर बहुत अच्छा आयोते हैं लेकिन आपके नहीं आयोते हैं और मेरे साथ तो ये अक्सर हु कर पड़ेंगे दिल है छोटा सा छोटी सी आशा मस्ति भर मन की भूली सी आशा चांदतारों को छूने की आशा असमानों में उड़ने की आशा फिर अपनी दो तिन घंटे की पड़ाई कंप्लीट कर गर जिसमें आपने बीच बीच में थोड़ा सा ब्रेक भी लिया था अब हम अपना डिनर करेंगे डिनर सिंपल सा है दाल आवले की चटनी और रोटी और इसके बाद हम अपना फॉलो क करेंगे नाइट स्किन कियर कितनी ज्यादा दूंडो देगे अच्छे सपनी स्किन को मौस्चराइज करके और ब्रेट बनाकर मेरे नाइट रिचोल्स भी कंप्लीट हो जाते हैं इसके बाद अब हम एक गिलास गरम-गरम दूद पियेंगे कल का अपना अलारम सेट करेंगे बगवाद जी को थांक्यू करेंगे और स्ट्रेस प्री सो जाएंगे तो यही पर ही आज का रुटीन कंप्लीट होता है यह एक एक एक्जामपल था कि कैसे आप अपने एक्जाम टेम पर अपने रुटीन को सैट करते हैं जैसे मैं किया करती थी इसमें टाइम उपर नीचे चाहे आपकी स्टडी को हो या कोई भी चीज का थाइम हो से उपर नी बबबाइ!